नमस्कार बीसे न्यूज में आप सभी का स्वागत है मैं हो क्षिति जा और मैं हो मनिश्टिव राइए बात करते हैं आज के चुनावी नतीजों पर बिल्कुल अभी हम विधाप के स्थिति जानेंगे क्योंकि जो है मतगन्ना शुरू हो चुकी है पोस्टल मतदा मतगन्ना स्थिति जो है यह सामने आने लगी है स्पष्ट होने लगी है जिसमें नाकपूर यह विधाप का जो है नाकपूर और देश की निगाह इसकी और लगी थी हाई प्रोफाइल सिट हाट सीट ऐसी कई बाते इस सीट को लेकर होती थी तो यहां नितिन गड़करी आगे चल रह हैं उसी तरह ननीत राना इस सीट के और भी अम्रावथि के सिट के और भी निगाहे थी क्योंकि नवनीट राना जो है इनकी जो जिस तरह से कॉंत्रिवर्सी हुई जो हमने देखा चुनाओं से पहले मह 02 उसके बाद वह seat की और भी लोगों की निगाय थी तो वहां से नव wus Teddy Rajabi आब पीछे चल रहे है यह पहले रांड है पहले रांड की जो है मधगणना शुरू है और उसमी जो नतीज़ार इस ऐह हम उसकी बात कर रहे हैं अभी और भी मधगणना होनी है जिस प्रकार से शितिजा देखा जाए तो गिधर्वा में जो है इंडिया गडबंदन महाविकास आगारी आगे दिखाई दे रहे हैं पहले खुराथमी कुरूजानों में अमराबती की बात करें तो Dortranula भी पिछाडी पर है साथ साथ वर्दा की बात करें अमर काले आगे दिखाई दे रहे हैं रामटिक में से राजू पारवे शामकुमार बरवे आगे दिखाई दे रहे हैं इस yatची रूली से अशोक नेती आगे है महायिती के भंडारा गोंदया प्रतिबाद धानोर कर यह आगे चल रही है तो ऐसे विध्वत में जो है यह जो स्थिती बन कर आ यहां पर खरा उतरते हुए नजर आ रहा है पहले जो है राउंड है उसमें अभी स्तिती और भी स्पैस्ट होनी है क्योंकि और भी मत गन्ना जो है होनी है यह पहले राउंड की जो है नतीजे सामने आएं उसके बारे में हम चर्चा कर रहे है जैसे कि देख रहे है जो स्तिती बनी है गड़के रीजियों है नाकुर से वो तो लगातार आगे बने हुए और आगे ही बने है अमरावती से जो है नौनित राना पहले आगे चल रहे थी अब वो पीछे चल रहे है ऐसी कई स्तितिया जो है पल-पल कोचन मिंटो में चन सेकन में जो है अभी को चेंज हो रही है इसमें और आगे और क्या होता है यह तो पहले राउंड की हम स्तिति आपको बता रहे है यह चित्र है जो यह पहले राउंड का है और भी आगे अलग चित्र हो सकता है या यह स् हैंगे अमरावती जो है चंद्रपूर जो लोगसाबा शेत्र है चंद्रपूर लोगसाबा निरवाचन शेत्र में भारती जनता पार्टी की हाई प्रोफाइल सीट वहां से खड़ी है तो क्या लगता है आपको सहानुभूती का जो फैक्टर था कॉंग्रेस को कारगर साभीत टॉपा क्या बताना चाहिए इसको किस प्रकार से भी फिल्कुल चंद्रपूर के बारे में तो मैं भली भाती से जानती हूं क्योंकि मैंने वहां जाकर वह स्थिती को देखा है वहां जाकर नियूज कवरेश किया है लोगों की भी जो है जनता का चौपाल किया था उसमें बीजनमत भी सामने हमारे आया था, वहँ हमें प्रतिबाध हनोर करकी और जो है लोगों का रूज़ान दिखाइ रहा था बिल्कुल और जो सिंपती वोट जो है वो भी कहिना कही वहाँ जो है आगे आये थे मुनगंटिवार का जो यह है रुजान था या लोगों का रुजाओ था वो बलार्शा जहां से वो विधायक चुनकर आये है जो उनका विधान सबाक्षेत्र है वहाँ उन्हें लो पर जो है सरहना हो रही थी जो उनके पती थे बिल्कुल बारुधान औरकर उनके कामों की जो है लिस्ट लोग बता रहे थे किस तरह से वो काम करते थे या लोगों तक वो किस तरह से पहुचे हुए है लोगों तक उनका कितना जो है कनेक्टिविटी है यह सब वो लोग वह प्रतिबाद हनुर कर आगे चल रही है और मुनगंटी बार जो है पीछे लेकिन अभी जो रुजान है वो आने बाकी है नतिज़े आने बाकी है आगे क्या स्थिती हो सकती है हमने कैसे सकते क्योंकि पलग छपकते ही आकड़े यहां पर चेंज हो रहे हैं अभी जो मैं बता र से जो है विधायक उसके बाद जो मंत्री रहे है बलार्शा में उनका सीमित प्रभावता लेकिन इस सीमित प्रभाव के बीच साहनुदूति का फैक्टर यहां काम कर जाएगा लेकिन इसी बीच शीतिजा देखा गया है कि मुस्लिम समुदाय के लोगों ने भी आपती जता है तो क्या लगता है यहां कहीना की कमजोर बना सकता यह तो प्राथमी कुरुजान है किसी भी रूप से यह चीत्र स्वष्ट नहीं कह सकते क्योंकि चंद्रपूर की जो भारती जनतापाइट और महायुविती की सीथ है वो काफी हाई प्रोफाइल है यहां से प्रतिबाध वोटर जो थे उनकी कुछ समस्या थी लेकिन वहां तक प्रतिबाध हनर कर पहुश नहीं सकते यह कह सकते हैं कि उनके पास समय नहीं होगा या बाद में वो पहुचे भी लेकिन हो सकता है क्योंकि प्रचार शुरू ही था वो प्रचार के दरम्यान उनसे उनकी बाचित था क्योंकि हम देखते हैं कि कॉंग्रेस के और ही लोगों का जो है धुका दिखाई दे रहा था कही ना कही थोड़ी बहुत नाराज की दिखाई दी होगी वो भी बाद में उनोंने मतलब उनकी मिटिंग तैए हुई थी उनकी मिटिंग होने वाली थी उन लोगों के साथ उसके बाद उसका निराकरन किया जाना था तो हो सकता है कि मुझे लगता है कि प्रतिबा धानुरकत इन्होंने उनसे मुलाकात कर वो नाराज की भी कही ना कहीं दूर की होगी क्योंकि लोकसभा चुनाओं का जो माहूल था ऐसे में किसी को नाराज रखना जादा देड़ थी प्रतिफ्रख मिला ही साथि साथी साथी राजु पार्वे जोंग्रिस की विधायक ते अरyas की वीद्या कि कैट यहां कर अघार सबित हो क्योंकि बाराबार यहां से कॉंग्रेस के सांसद चुन किया है 1907 में जब कॉंग्रेस रामटिक लोगसभा निर्वाचन शेत्र की जो है यहां से opening होई ती बोल सकते है स्थापना हुई ती उसके बाद से कॉंग्रेस के ही सांसद ने यहां से ओपनिंग की है, कॉंग्रेस नहीं यहां का अकाउट खोला है, उससे कहीं नहीं गोल सकते कि इस बार क्या इतिहास दोरा रही है कॉंग्रेस किस प्रकार से, जो है स्वविधान का फैक्टर यहां काम कर जाएगा। पता नहीं हो सकता है, आकड़ों में और जादा चेंज हो, या आकड़ेस चेंज हो, परिवर्तित हो, ये भी हो सकता है क्योंकि और भी वोटों की गिनती हो नहीं है, लेकिन फिलाल पहले राउंड में जो है राम्टिक से शाम कुमार बर्वे यह आगे चल रहे है, वो भी 7000 म से अमरकाय यह जो है आगे चल रहे हैं इस प्रकार की वैधर्ब की स्थिती देखी जाए तो कॉंग्रस के पाले में जाता दिखाई दे रहा है तो क्या लगता है विधर्ब भी इस बार इतिहास दोराएगा कि कहीं कॉंग्रेस का जड़ रहा है विधर्ब पहले बार देखा जाग गया है लेकिन नापूर के जो स्थित है यह भारती जन्ता बाट्य और महायुती के लिए काफी आवश्यक सावित होती क्योंकि यहां से केंद्रियमंत्री रह चुके हैं नितिन जैरान गड़करी नितिन बखी है बिल्कुल जैसे कि हम देख रहे हैं कि जिस तरह से विकास ठाकरे जो है यह विपक्ष में थे और नितिन गड़करी के प्रत्याशी थे विरोध में तो यह 11,000 मतों से पीछे चल रहे हैं फिलाल हम देख रहे हैं और इसमें हम यह भी देख रहे हैं कि जिस तरह से यहां की फाइट हुई थी पहले नहीं लगाता इतनी टफ फाइट होगी नितिनगरकरी को इतना टफ कैंडिडेट मिलेगा क्योंकि केंद्री यह मंत्री है उनके कामों को जो है लोग सराते है पुरे देश में उन्हें कहीं भी विरोध नहीं है विपक्ष भी उनके साथ रहत से यह सेपसित आखिरकार नहीं रही जब कॉंग्रेस ने कैंडिडेट घूशित किये वर्धा से बड़ी खबर आगे आ रही है 431 ओटों से जो है अमर काले आगे दिखाई दे रहे है जो कि शरचंद्र पवार राष्ट्रवती कॉंग्रेस पार्टी यह उम इंडिया कड़भंधन के जो है प्रत्याशित है रामिदास तड़स के खिलाब जिस प्रकाज इस पष्ट दिखाई दे रहा है चित्रस चलती है तो देश की राजनेती चलती है और आखिरकार नाखूर में आज के दिन क्या होगा नाकूर से कौन जितेगा यह पल-पल की खबर हम आप तक पहुशाते रहेंगे आप देखते रहें साथ हर पल की अपडेट, हर पल की खबर मतगन्ना के संदर्म में के लिए देखते ही, NBC News धन्यवाद